Hello everyone, easy physics by NK channel पर आप सबका एक बार फिर स्वागत है। ट्वेल्थ क्लास के फिजिक्स के सिलेबस का चैप्टर नंबर सात अपना कंटिन्यू चल रहा है, जिसमें अपन विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव के बारे में पढ़ रहे हैं। हालांकि अपन ने आज से पहले एक विद्युत क्षेत्र के अंदर रखे हुए आवेश की क्या स्थिति होती है, उसके ऊपर कौन सा बल लगता है और उस बल की डायरेक्शन क्या होती है, उसके बारे में अपन बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं। और इस चैप्टर में अभी अपन ने पढ़ा है कि यदि चुंबकीय क्षेत्र आपके पास है और उसमें यदि कोई आवेशित कण गति कर रहा है तो उसके ऊपर किस तरीके से बल लगता है और चुंबकीय क्षेत्र के अंदर आवेशित कण की कितने प्रकार की गतियां हैं, इनके बारे में अपन ने चर्चा करी है। यदि आवेशित पार्टिकल है वो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा के समांतर दिशा में प्रवेश करता है तो उसका पथ है वो बिल्कुल एक स्ट्रेट लाइन होता है। नब्बे डिग्री के ऊपर यदि एंटर करता है तो वृत्ताकार पथ में गति करता है। ज़ीरो और नब्बे के बीच में यदि एंटर करता है तो वो कुंडलिनी गति करता हुआ आगे की तरफ चला जाता है। तो इन्हीं सब सिद्धांतों का, इन्हीं सब बेसिक फंडामेंटल्स का उपयोग करते हुए एक बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही उपयोगी इंस्ट्रूमेंट की खोज की गई। सन उन्नीस सौ चौंतीस में ई ओ लॉरेंज और एम एस लिविंगस्टोन ने दोनों ने मिलकर के एक ऐसे इंस्ट्रूमेंट की खोज की गई जिसके द्वारा आप किसी आवेशित पार्टिकल को बहुत ज़्यादा त्वरित कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा त्वरित करने का मतलब है कि यहाँ पर यदि मैं इस टॉपिक को आपका किसी प्रैक्टिकल टॉपिक के साथ जिसको आपने देखा है उसके साथ यदि जोड़ना चाहूँ तो जिस तरीके से आपकी जो बंदूक होती है वो उसके अंदर रखी हुई जो बुलेट है, जो गोली है, उसको इस तरीके से मूव करवाती है कि उसकी जो वेलोसिटी है, उसका जो त्वरण है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है और वो एक अति उच्च त्वरण के साथ में गति करती हुई बंदूक से बाहर निकल जाती है। हालांकि उसके अंदर गति के नियम का जो तीसरा नियम है, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम अप्लाई होता है। यहाँ पे कुछ अलग फंडामेंटल्स हैं, लेकिन जिस तरीके से बंदूक के अंदर गोली है वो त्वरित होकर के बाहर निकलती है, उसी तरीके से जो आवेशित पार्टिकल है, अब कौन-कौन से आवेशित पार्टिकल हैं, क्या वो धनावेशित होंगे, क्या वो ऋणावेशित होंगे, इन सब की चर्चा अपन आज के इस डेरिवेशन में करने वाले हैं। तो अपन बात करेंगे साइक्लोट्रॉन के बारे में। इस इंस्ट्रूमेंट का जो नाम है वो है साइक्लोट्रॉन। इसके अपन महत्वपूर्ण टॉपिक्स की बात करें तो इनमें सबसे पहले अपन अध्ययन करेंगे इसका उपयोग क्या है, क्योंकि जब तक आपको किसी चीज़ के उपयोग के बारे में पता नहीं है तब तक अपने मन के अंदर उसकी बनावट, उसकी कार्य प्रणाली के प्रति उत्सुकता जागृत नहीं होती है। तो इसका जो उपयोग है कि यह एक ऐसी विद्युत चुंबकीय युक्ति है, यानी डेफिनेटली साइक्लोट्रॉन है वो विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र दोनों के लिए वर्क करेगा।
ऐसी युक्ति है जो धनावेशित कणों, यानी कि एक बात यहाँ पे क्लियर हो जाती है कि ये केवल और केवल पॉजिटिव पार्टिकल्स को ही त्वरित करने का काम करती है। अब पॉजिटिव पार्टिकल्स के अंदर कौन-कौन से आ जाते हैं, जैसे प्रोटॉन है, ड्यूट्रॉन है, अल्फा पार्टिकल्स हैं, एटसेट्रा। इन सभी धनावेशित कणों को उच्च वेग से त्वरित करने में इसका उपयोग किया जाता है। जैसे आप लोगों को याद होगा कि रदरफोर्ड ने एक स्वर्ण पन्नी प्रयोग किया था। आपको याद होगा कि रदरफोर्ड का जो स्वर्ण पन्नी प्रयोग है उसमें आप एक बहुत पतली सोने की परत लेते हैं और उसके ऊपर आप अल्फा पार्टिकल्स की बौछार करवाते हैं। तो वो जो अल्फा पार्टिकल ऐसे आपके पास है नहीं कि आपके पास मूंगफली के दाने हैं, आप उनको निकाल निकाल करके फेंकते रहेंगे। तो अल्फा पार्टिकल बहुत उच्च वेग से त्वरित होकर के, इवन आपकी जो बुलेट होती है उससे भी हजारों गुना त्वरित वेग से आकर के उस स्वर्ण पन्नी के ऊपर अटैक करते हैं। तो वो जो अल्फा पार्टिकल है वो इतने ज़्यादा त्वरित कैसे हो पाते हैं, उनको त्वरित करने के लिए कौन से उपकरण का उपयोग किया जाता है, तो उसके अंदर साइक्लोट्रॉन का उपयोग किया जाता है। तो मैंने इस टॉपिक को आपके रदरफोर्ड के स्वर्ण पन्नी प्रयोग के साथ कनेक्ट करके आपके दिमाग में एक डायग्राम बनाने का प्रयास किया है कि बेसिकली साइक्लोट्रॉन है क्या। तो साइक्लोट्रॉन के अंदर से अल्फा पार्टिकल हैं वो बहुत उच्च वेग से आकर के बाहर निकलते हैं। अब उसके बाद आप उन पार्टिकल्स का, उन धनावेशित कणों का, उन उच्च वेग से निकलने वाले कणों का कहाँ उपयोग करते हैं, उसके बहुत सारे उपयोग हैं। जैसे सबसे पहले तो आपका स्वर्ण पन्नी प्रयोग हो गया, जिसमें आप परमाणु की संरचना के बारे में अध्ययन करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला इसका आपको इसका उपयोग पता होना चाहिए। अब अपन बात करते हैं कि इसके अंदर सिद्धांत क्या लगेगा। देखिए यहाँ पे आपके पास तीन चीजें महत्वपूर्ण रहेंगी। सिद्धांत है वो आप इसकी रचना और कार्य प्रणाली सीख लेंगे, उसके बाद में यदि आप इसका सिद्धांत पढ़ेंगे तो आपको इजीली क्लियर हो जाएगा। आपको यहाँ पे एक विद्युत क्षेत्र ध्यान में रखना है, एक चुंबकीय क्षेत्र ध्यान में रखना है और एक धनावेशित कण को ध्यान में रखना है। इन तीनों की जो गति है, इन तीनों की जो दिशा है वो भी आपको ध्यान में रखनी है। इन तीनों का अपन उपयोग करने वाले हैं। अभी के लिए मैं आपको सिद्धांत याद करने के लिए समझाने का बिल्कुल भी प्रयास नहीं करूंगा। जब अपना टॉपिक हो जाएगा तो तब आप खुद कहेंगे कि सर इसका जो सिद्धांत है वो ये होना चाहिए। ठीक है, अब अपन बात करते हैं इसकी बनावट के बारे में, इसकी रचना के बारे में। आज की इस वीडियो में अपन इस साइक्लोट्रॉन के टॉपिक को बिल्कुल कंप्लीट पढ़ करके छोड़ेंगे। और यदि आप इस टॉपिक को बहुत ध्यानपूर्वक पढ़ते हैं, बहुत तन्मयता के साथ पढ़ते हैं, तो निश्चित रूप से आप इसको बहुत आसानी से याद कर पाएंगे। तो अब अपना अगला टॉपिक है कि साइक्लोट्रॉन की जो रचना है वो किस तरीके से की जाती है, साइक्लोट्रॉन की बनावट है वो किस तरीके से की जाती है। तो आप लोगों को मैं साइक्लोट्रॉन की बनावट के ऊपर लेके चलता हूँ।
देखिए साइक्लोट्रॉन की बनावट है, इसको थोड़ा सा इमेजिन कर पाना थोड़ा सा कठिन है, तो इसके लिए मैंने एक छोटा सा प्रयास किया है कि आप लोगों को मेरे पास ये एक छोटा सा टुकड़ा या बॉक्स दिखाई दे रहा होगा, ये किस तरीके का है, इसको आप क्या नाम देना चाहेंगे, आप इमेजिन कीजिए कि ये क्या है। तो ये मेरे पास जो अपना इंग्लिश का अल्फ़ाबेट होता है डी, इंग्लिश का जो अल्फ़ाबेट डी होता है, उस तरीके से मैंने यहाँ पे किसी धातु के, किसी प्लेट के, किसी चालक के दो डीज लिए हैं और उन दोनों को मैंने यहाँ पर बाहर की तरफ से वेल्ड कर दिया है। ये भी आपके पास चालक परत की बनी हुई है। मेरी बात समझ में आ रही है? और अंदर से इसका ये जो भाग है ये बिल्कुल खोखला है। तो ये आपके अंग्रेजी के अल्फ़ाबेट डी की तरह है, इसलिए इस अकेले को अपन डी कहते हैं। तो ये जो इसकी बनावट है इसके बारे में आपको लिखना होगा। और इसी तरीके से आपके पास ये एक और दूसरा डी भी है, इस दूसरे डी को भी आपको समझना है, ये भी बिल्कुल सेम इसी तरीके का है। इसकी बनावट है वो आप लोगों को ध्यान में होनी चाहिए। और इस डी के अंदर यहाँ पे एक छोटा सा होल किया गया है, एक छोटा सा छिद्र किया गया है, इसका क्या उपयोग है आप लोगों को ये बात क्लियर होनी चाहिए कि इस डी का ये जो समांतर वाला, ये जो सीधी रेखा वाला हिस्सा है, ये यहाँ से ओपन है, इसके बाकी यहाँ से चारों तरफ से ये बंद किया गया है और अंदर का इसका पोर्शन है वो खाली है। तो ये दोनों किसी चालक से बने हुए हैं और इंग्लिश के अल्फ़ाबेट डी की तरह हैं, इसलिए इन्हें डीज कहा जाता है। और इन दोनों डीज को एक दूसरे के समांतर सम्मुख बहुत नज़दीक इस तरीके से रख दिया जाता है। तो इसका अपन डायग्राम भी बनाने वाले हैं। तो पहले मैं इसकी बनावट है वो आप लोगों को यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ, समझा देता हूँ, उसके बाद में अपन इसको लिखेंगे। तो इन दोनों को अपन डीज कहेंगे और डीज को अपन यहाँ पे नाम डाल देते हैं। ये आपका पास पहला जो है इसे मैं कह देता हूँ डी वन, और ये जो मेरे पास दूसरा डी है इसे कह देता हूँ मैं डी टू। ठीक है, मेरी बात क्लियर हो रही है? तो इनको अपन डी वन और डी टू कह देते हैं। अब सिंपल क्या होगा कि इन दोनों को आप एक करंट के सोर्स से जोड़ेंगे, धारा के स्रोत से जोड़ेंगे। अब धारा का स्रोत क्या लिया है आपने इतने दिनों तक? सर इतने दिनों तक तो हमने धारा का सोर्स बैटरी ली है। देखिए आपने विद्युत धारा के यदि प्रकार पढ़े हों तो आपको पता होना चाहिए कि जो करंट होता है वो दो तरह का होता है, दो प्रकार का होता है। एक होता है एसी करंट और एक होता है डीसी करंट। एसी करंट का मतलब है अल्टरनेटिंग करंट और डीसी का डायरेक्ट करंट। डायरेक्ट करंट को अपन हिंदी में दिष्ट धारा कहते हैं, एसी अल्टरनेटिंग करंट को अपन प्रत्यावर्ती धारा कहते हैं।
तो जो बैटरी के द्वारा धारा मिलती है, करंट मिलता है, वो एक ही डायरेक्शन के अंदर मिलता है। जितने लंबे समय तक उसमें से धारा प्रवाहित होगी वो डेफिनेटली एक ही डायरेक्शन के अंदर से जाएगी। यानी उसका जो एक टर्मिनल जो पॉजिटिव है वो ऑलवेज पॉजिटिव रहेगा, दूसरा जो नेगेटिव आप लेते हैं वो हमेशा नेगेटिव रहेगा। लेकिन जो एसी स्रोत है, प्रत्यावर्ती धारा स्रोत है, उसके अंदर एक सेकंड के अंदर जितनी उसकी फ्रीक्वेंसी है उतनी ही बार एक टर्मिनल पॉजिटिव, दूसरा नेगेटिव, फिर दूसरा पॉजिटिव, पहला नेगेटिव होता है। अपने घरों के अंदर आने वाला ये जो करंट है ये आपका प्रत्यावर्ती धारा होती है, एसी करंट होता है। अगले चैप्टर के अंदर अपन एसी और डीसी करंट के बारे में बहुत विस्तार पूर्वक पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको बेसिक सा डिफरेंस है वो नज़र आना चाहिए कि एसी करंट के अंदर अपने घरों में जो करंट आता है वो उस एसी करंट की जो फ्रीक्वेंसी है वो 50 हर्ट्ज होती है। यानी एक सेकंड के अंदर 50 बार एक टर्मिनल पॉजिटिव होता है और 50 बार दूसरा टर्मिनल पॉजिटिव होता है, यानी उनकी स्थितियां हैं वो बदलती जाती हैं। तो यहाँ पर इन दोनों को अपन एक एसी स्रोत से जोड़ देते हैं। तो एसी स्रोत से जोड़ने का मतलब है कि एक सेकंड में 50 बार पहले ये डी वन पॉजिटिव है तो उस समय ये डी टू नेगेटिव है, फिर उसी एक सेकंड के अंदर ही ये वाला पॉजिटिव हो जाएगा, ये नेगेटिव हो जाएगा, फिर ये पॉजिटिव हो जाएगा, ये नेगेटिव हो जाएगा। ये कहानी एक सेकंड में 50 बार होती है। इसे अपन कहते हैं एसी करंट की फ्रिक्वेंसी। ठीक है, इसके बाद में जैसे ही आप लोग इन दोनों को एसी करंट से जोड़ देंगे तो ये चालक तार है, ये चालक धातु की बनी हुई डीज है, और इनको जब आप एसी करंट से जोड़ेंगे तो जब ये पॉजिटिव से कनेक्टेड है तो ये पूरी की पूरी परत है, ये पूरी की पूरी डी है, ये पॉजिटिव चार्ज से हो जाएगी और ये नेगेटिव आवेशित हो जाएगी। और आप जानते हैं कि चालकों के अंदर विद्युत क्षेत्र की वैल्यू ज़ीरो होती है, तो इसके अंदर विद्युत क्षेत्र हर क्षण ज़ीरो रहेगा। तो जब ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, तो इस दोनों के बीच वाला ये जो एरिया है, जो इसके समांतर हिस्से वाला, जो इसके व्यास के हिस्से वाला है, यहाँ पर विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो जाएगा। और उस विद्युत क्षेत्र की डायरेक्शन क्या होगी? जब D1 पॉजिटिव है तो विद्युत क्षेत्र D1 से D2 की तरफ होगा, और जब D2 पॉजिटिव है तो विद्युत क्षेत्र की जो स्थिति है वो बदल जाएगी, अब की बार D2 से D1 की तरफ होगा। यानी इन दोनों के बीच में उत्पन्न होने वाला जो विद्युत क्षेत्र है वो भी एक सेकंड में 50 बार परिवर्तित होगा।
50 बार उसकी स्थिति बदलेगी, ठीक है। तो केवल विद्युत क्षेत्र है वो इन दोनों के बीच में होगा। इन दोनों के अंदर जो खाली भाग है ये चालक धातु के बने हुए हैं, इसलिए इनके अंदर जो विद्युत क्षेत्र होगा वो जीरो हो जाएगा। क्लियर है कहानी? अब अपन क्या करेंगे कि इन दोनों डीज को अपन थोड़ा सा ऊपर उठा करके रखेंगे। ऊपर उठा करके रखने का मतलब है कि ये जो नीचे आपको कागज़ नज़र आ रहा है, ये आपके पास चुंबक का दक्षिणी ध्रुव ले लेते हैं और इसके ऊपर कागज़ के ऊपर थोड़ा सा ऊपर चुंबक का उत्तरी ध्रुव ले लेते हैं। यानी जब दो चुंबक के ध्रुव आपके पास आ जाते हैं तो अगले चैप्टर में अपन बात करेंगे कि जो चुंबक होती है उसके उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव की तरफ चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। तो यानी आपके पास ये जो मेरे पास पेन की डायरेक्शन है ऊपर से नीचे की तरफ इस तरीके से चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है, क्योंकि आपने ऊपर उत्तरी ध्रुव है और नीचे दक्षिणी ध्रुव रखा हुआ है। तो जब ये चुंबकीय क्षेत्र हो जाएगा तो इस चुंबकीय क्षेत्र के अंदर बीच में आप लोगों को ये दोनों डी है वो रख देनी है। तो अब विद्युत क्षेत्र जो आपका था उसकी डायरेक्शन एक बार तो D1 से D2 थी, दूसरी बार D2 से D1 थी, और आपके पास जो चुंबकीय क्षेत्र आ रहा है उसकी डायरेक्शन है वो जस्ट परपेंडिकुलर इस तरीके से है। तो यहाँ पे आपके पास विद्युत क्षेत्र और ये चुंबकीय क्षेत्र दोनों एक दूसरे के लंबवत हो जाते हैं। ठीक है मेरी बात? तो ये इसकी बनावट रहती है और इनके बीच में यहाँ पर ठीक बीच में एक धनावेशित कण उत्पन्न करने वाला स्रोत रखा जाता है जो बार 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 धनावेशित पार्टिकल्स को जनरेट करता है। तो ये इसकी बनावट है। इसकी बनावट के अंदर अपन इसका एक डायग्राम भी बनाएंगे और इसकी कहानी भी लिखेंगे। जब बनावट आप लोगों के दिमाग में क्लियर हो जाएगी, थोड़ा-थोड़ा एक इमेजिनेशन आ जाएगा, तब अपन इसकी कार्य प्रणाली पढ़ेंगे। उस समय आपके पास कार्य प्रणाली बहुत इजी गोइंग हो जाएगी, आपको हर एक बात अपने दिमाग में क्लियर होती जाएगी। तो जितनी बातें अभी आप लोगों ने सुनी हैं, देखी हैं, उन सबको अपन यहाँ पे डायग्राम के रूप में लिखते हैं और उसके बाद में उसकी बनावट लिखते हैं। चलिए पहले मैं यहाँ पे डायग्राम बना लेता हूँ। चलिए अपन इसकी रचना के बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहले अपन इसके डायग्राम को देखते हैं और डायग्राम को देख करके चर्चा करते हैं। वही अपने को इस रचना के डेरिवेशन में लिखना है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मेरे पास ये एक चुंबक का उत्तरी ध्रुव है और नीचे चुंबक का दक्षिणी ध्रुव रखा हुआ है। चुंबक के उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव की तरफ नीचे की तरफ चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा और इस प्रबल शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र के बीच में ये दो धातु के डीज हैं जो अभी आपने देखे हैं, खोखले हैं, परस्पर एक दूसरे के समांतर रखे जाते हैं और इन दोनों डीज को एक एसी वोल्टता स्रोत, एसी धारा स्रोत के साथ जोड़ दिया जाता है। और ये जो एसी धारा स्रोत है इसका वोल्टेज भी बहुत ज़्यादा होता है और इसकी जो आवृत्ति है, फ्रीक्वेंसी है, एक सेकंड में पॉजिटिव और नेगेटिव बदलने की जो संख्या है जिसे अपन इसकी आवृत्ति कहते हैं, वो भी बहुत उच्च होती है।
और इन दोनों डीज के बीच वाला यहाँ का जो सेंटर पॉइंट है, जिसे अपन इसका केंद्र कह रहे हैं, इस केंद्र के ऊपर धनावेशित कण उत्पन्न करने वाला कोई स्रोत रखा जाता है। तो इस तरीके से ये इसकी बनावट होती है। यहाँ पर ये जो डी है इसके ऊपर यहाँ पे एक छिद्र निकला होता है और ये अंदर वाला जो त्वरित आपका अल्फा पार्टिकल है, कोई भी धनावेशित कण है, वो इस विंडो से होकर के बाहर निकल जाता है और ये इतनी तीव्र गति से बाहर निकलता है, इसको आप आगे किसी भी प्रयोग के अंदर जोड़ सकते हैं, काम में ले सकते हैं। तो यहाँ पे अपन इसकी कहानी में लिखा है कि साइक्लोट्रॉन में दो अंग्रेजी अक्षर डी के आकार के खोखले धातु के डी वन और डी टू होते हैं। इनके व्यास परस्पर समांतर और अल्प दूरी पर रखे होते हैं। इनके मध्य उच्च विभवांतर 10 की पावर 4 वोल्ट और 10 की पावर 7 हर्ट्ज आवृत्ति वाला एसी वोल्टता स्रोत जोड़ा जाता है। ये वाला, इसकी फ्रीक्वेंसी 10 की पावर 7 होती है। और फिर इस संपूर्ण व्यवस्था को, ये जो बीच वाली आपका बनावट है, इस संपूर्ण व्यवस्था को शक्तिशाली विद्युत चुंबक एनएस के चुंबकीय ध्रुवों के मध्य रखते हैं। ये ऊपर एन ध्रुव है और नीचे दक्षिणी ध्रुव है। आप इस डायग्राम को दो या तीन बार रफ में बनाने का प्रयास कीजिए। ये जो बीच में आपको सर्कल नज़र आ रहे हैं, ये जो वृत्त नज़र आ रहे हैं, यहाँ पे जो तीर के निशान नज़र आ रहे हैं, ये कहानी आप लोगों की इसी टॉपिक के कार्य प्रणाली में क्लियर हो जाएगी। उसके बाद में आपको इस डायग्राम को बना पाना और आसान हो जाएगा। चुंबकीय क्षेत्र के मध्य रख, ध्रुवों के मध्य रखते हैं। ये जो डीज हैं, इनके केंद्र पर धनावेश कण का स्रोत रखा जाता है, धनावेश कण उत्पन्न करने वाला स्रोत रखा जाता है। तो ये आपके पास साइक्लोट्रॉन की रचना बनावट हो जाती है। अब इस बनावट को ध्यान में रखते हुए अब अपन इसकी कार्य प्रणाली का अध्ययन करेंगे। देखिए, इसकी कार्य प्रणाली बहुत ही आसान है, बहुत इंटरेस्टिंग है, पर इसको स्टेप बाय स्टेप सीखना बहुत ज़रूरी है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे इसकी वर्किंग से, कार्य प्रणाली से जुड़े हुए दो डायग्राम बनाए हैं। पहला डायग्राम अपने को ये कह रहा है कि आपका जो धनावेश उत्पन्न करने वाला जो स्रोत है वो इन दोनों डीज के केंद्र पे रखा हुआ है। सबसे पहली स्थिति की बात करते हैं। आप लोगों ने इसकी फ्रीक्वेंसी पढ़ ली है। एक सेकंड में 10 की पावर 7 चक्र तक क्रिएट होते हैं। एक सेकंड में 10 की पावर 7 जो नंबर है उतनी संख्या में ये पॉजिटिव हो सकता है और ये नेगेटिव हो सकता है। हालांकि उसकी संख्या है वो उससे कम भी हो सकती है, लेकिन मैक्सिमम वैल्यू अपने यहाँ पे 10 की पावर 7 हर्ट्ज ली गई है।
तो सबसे पहले क्षण जैसे ही आप इस एसी प्रत्यावर्ती स्रोत को स्टार्ट करेंगे, ऑन करेंगे, स्विच ऑन करेंगे, तो ये पूरा सिस्टम चुंबकीय क्षेत्र के तो बीच में रखा हुआ है और चुंबकीय क्षेत्र है वो बिल्कुल आर पार जा रहा है। चुंबकीय क्षेत्र है इस धातु की पट्टिका के ऊपर उसका कोई प्रभाव नहीं है, धातु के अंदर भी चुंबकीय क्षेत्र है, धातु के बाहर भी चुंबकीय क्षेत्र है और धातु का जो खोखला भाग है अंदर वाला उसमें भी चुंबकीय क्षेत्र है। लेकिन विद्युत क्षेत्र है वो केवल इन दोनों पट्टिकाओं के बीच में ये जो समांतर स्थिति में जो खाली स्थान है इसी में विद्युत क्षेत्र होगा। इन दोनों डीज के अंदर जो चालक पदार्थ के अंदर वाला हिस्सा है वहां पे विद्युत क्षेत्र नहीं होगा। ये बेसिक बात आपको ध्यान में रखनी है। तो सबसे पहले क्षण ये D1 जो है आपका ये पॉजिटिव है और ये जो D2 है इसे अपन नेगेटिव लेते हैं, बहुत ध्यान से समझना। तो विद्युत क्षेत्र जो यहाँ पे उत्पन्न होने वाला है वो प्लस से माइनस की तरफ जाएगा इस तरीके से, और यहाँ पर जो धनावेश उत्पन्न होगा उस धनावेश के ऊपर ये बीच वाले गैप में रखा हुआ है, इसलिए इसके ऊपर विद्युत बल लगेगा, विद्युत क्षेत्र के कारण इसके ऊपर विद्युत बल लगेगा। और विद्युत बल जो F होता है उसका फॉर्मूला होता है सर QE, और वो विद्युत क्षेत्र की दिशा में लगता है। यानी इस पॉजिटिव पार्ट प्लेट की वजह से जो बाहर की तरफ विद्युत क्षेत्र है D1 से D2 की तरफ है, उसकी वजह से ये जो धनावेशित कण है वो D2 plate के अंदर वाले खाली स्थान में चला जाता है। अब आपके पास चुंबकीय क्षेत्र है वो लंबवत है, ये धनावेशित पार्टिकल इधर से एंटर कर रहा है, D के अंदर खोखले स्थान में विद्युत क्षेत्र तो है नहीं। इसी चैप्टर में आपने पढ़ा है कि जब चुंबकीय क्षेत्र में कोई आवेशित कण 90 डिग्री पे एंटर करता है तो उसका पथ वृत्ताकार हो जाता है। तो जैसे ये पार्टिकल अंदर जाएगा यहाँ पर, अब इसके ऊपर इस चुंबकीय क्षेत्र की वजह से बल लगेगा और ये ऊपर की तरफ ऐसे वृत्ताकार पथ तय करेगा, ऐसे घूम जाएगा। और जब तक ये घूम कर के इस डी की इस सतह तक आएगा, ये प्रक्रिया इतनी फास्ट होती है कि इतनी देर में ये जो प्लस माइनस की स्थिति है वो भी बदल जाती है, क्योंकि आपने एसी सोर्स जोड़ रखा है। तो अब क्या होगा कि ये दूसरी वाली स्थिति आ जाती है। अब आपके पास जो D2 है वो पॉजिटिव हो जाएगा और D1 है वो नेगेटिव हो जाएगा। तो जैसे ही D2 पॉजिटिव होगा और यहाँ पे वो धनावेशित कण है उसको ये पॉजिटिव प्लेट प्रतिकर्षित करेगी, ये नेगेटिव प्लेट अपनी तरफ आकर्षित करेगी। यानी अपन कह सकते हैं कि इन दोनों के बीच का जो विद्युत क्षेत्र है वो उस धनावेशित पार्टिकल के ऊपर बल लगाएगा F बराबर QE, और उसकी परिणाम स्वरूप ये धनावेशित पार्टिकल है वो इस D1 प्लेट के अंदर एंटर कर जाएगा।
जैसे D1 प्लेट के अंदर एंटर करेगा, वापस उसके ऊपर चुंबकीय क्षेत्र के कारण लगने वाले चुंबकीय बल की वजह से वो अगेन वृत्ताकार पथ तय करके और यहाँ पहुंच जाएगा। जब वो यहाँ से चल करके आधा वृत्त पार पार करके यहाँ पे पहुंचता है, इतने में अगेन इनकी स्थितियां बदल जाती हैं। वापस ये धक्का लगा करके यहाँ पे विद्युत क्षेत्र लग रहा ना, उस विद्युत क्षेत्र की वजह से जो विद्युत बल लग रहा है वो उसको और धक्का मारेगा और ज़्यादा एनर्जी देगा और वो वापस चुंबकीय क्षेत्र में चला जाएगा, वापस वृत्ताकार पथ तय करेगा, अगेन यहाँ पे आएगा तो अगेन विद्युत क्षेत्र उसके ऊपर धक्का मारेगा। इसलिए बार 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 ये जो विद्युत क्षेत्र है वो उसको धक्का मारने का काम कर रहा है, यानी उसको एनर्जी दे रहा है, और जो चुंबकीय क्षेत्र की वजह से चुंबकीय बल लग रहा है वो उसे इस वृत्ताकार पथ में यानी वापस इस विद्युत क्षेत्र में लाने का प्रयास कर रहा है। अब अपन ये देखेंगे कि क्या वो धनावेशित पार्टिकल एक ही वृत्ताकार पथ के ऊपर गति कर रहा है या फिर धीरे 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 हर बार जब उसके ऊपर धक्का लगेगा तो वो बड़े वृत्ताकार पथ में गति करेगा, उस वृत्त की त्रिज्या क्या रहेगी, वो सब अपन मैथमेटिकल पार्ट के अंदर समझने वाले हैं। लेकिन जैसे जैसे वो विद्युत क्षेत्र में गुजरेगा, हर बार उसके ऊपर विद्युत बल की वजह से धक्का लगेगा और उसके अंदर नई और ज़्यादा एनर्जी आती जाएगी। और जो चुंबकीय क्षेत्र है वो इसे वृत्ताकार पथ में गति करवाकर वापस इस विद्युत क्षेत्र में लेकर के आएगा। तो इस तरीके से एक चक्र पूरा करने पर कितनी बार ये इस विद्युत क्षेत्र में से गुजरता है। एक चक्र यहाँ से चलना शुरू करता है मान लीजिए, तो एक चक्कर पूरा करने का मतलब है यहाँ से घूम करके वापस उसी पोजीशन की स्थिति तक आना। तो इतनी देर में दो बार इस विद्युत क्षेत्र को पार करता है, जो अपने मैथमेटिकल कैलकुलेशन में काम आएगा। तो अभी जो आपने कहानी यहाँ पर समझी है इसकी कार्य प्रणाली में, वो कहानी अब मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, दोबारा उसको पढ़ेंगे और इजी हो जाएगा। तो यहाँ पे अपन ने लिखा है कि धनावेशित कण पर विद्युत बल लगने से सबसे पहले ये D1 पॉजिटिव है, D2 नेगेटिव है, इसके ऊपर विद्युत बल लगेगा। विद्युत बल लगने से वह D2 में प्रवेश करता है, D2 की तरफ जाता है, क्योंकि D1 को आपने पॉजिटिव, D2 को नेगेटिव लिया है। चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र अनुपस्थित है, जैसे वो D2 के अंदर प्रवेश करेगा अंदर विद्युत क्षेत्र अनुपस्थित है, इसलिए विद्युत बल तो अब उसके ऊपर प्रभावी नहीं होगा। चुंबकीय क्षेत्र में लंबवत प्रवेश करने से वृत्ताकार पथ पर गति करता है। जैसे ये अंदर D2 के अंदर प्रवेश करेगा, अब उसके ऊपर चुंबकीय बल लग रहा है, चुंबकीय क्षेत्र में गति कर रहा है, जिसकी वजह से उसका जो पथ है वो वृत्ताकार पथ हो जाएगा। तो गति करता है, विद्युत क्षेत्र में प्रवेश करता है। वृत्ताकार पथ पे गति करता हुआ पार्टिकल वापस इस स्थिति में आ जाता है और जैसे ही इस स्थिति में आएगा वापस ये विद्युत क्षेत्र में प्रवेश करने वाला होता है। इतने में जैसे ये वृत्ताकार पथ पूरा करके यहाँ तक आता है, इतने में डीज पर आवेश की स्थिति बदल जाती है। अब जो डी वन आपका पॉजिटिव था वो नेगेटिव हो जाता है और डी टू जो पहले नेगेटिव था वो अब पॉजिटिव हो जाता है। आवेश की स्थिति बदल जाती है। अब डी टू है वो पॉजिटिव हो गया तथा डी टू है वो नेगेटिव हो जाता है। ठीक है, अब अपन लिखेंगे कि वापस जैसे डी टू वन नेगेटिव होता है, इस विद्युत क्षेत्र के कारण उसके ऊपर विद्युत बल लगेगा और अब आवेशित पार्टिकल है वो डी वन में प्रवेश करेगा। वापस चुंबकीय बल के कारण वृत्ताकार पथ पर गति करता हुआ अगेन इस विद्युत क्षेत्र में आ जाता है। अगले पेज के ऊपर चलते हैं अपन। अब जैसे ही डी वन है वो नेगेटिव होगा तो उसके ऊपर, उस धनावेशित पार्टिकल के ऊपर डी वन की वजह से आकर्षण बल लगेगा तो वो डी वन के अंदर एंटर कर जाएगा। तो यहाँ पे अपन ने लिखा है इसके लिए कि अब धनावेशित कण डी वन में प्रवेश कर पुनः वृत्ताकार पथ पर गति करता हुआ विद्युत क्षेत्र में प्रवेश करता है। ये बात अपन पढ़ चुके हैं कि विद्युत क्षेत्र है वो उसे किक करता है, धक्का मारता है, और चुंबकीय क्षेत्र है वो वृत्ताकार पथ में गति करवा कर वापस उसी विद्युत क्षेत्र में ला करके छोड़ देता है। प्रत्येक बार त्वरित होने से चुंबकीय क्षेत्र में वृत्ताकार पथ की त्रिज्या बढ़ जाती है। जैसे ही वो विद्युत क्षेत्र से ज़्यादा एनर्जी लेकर के चुंबकीय क्षेत्र में प्रवेश करेगा तो ज़्यादा एनर्जी की वजह से उसके ऊपर जो पथ है उसकी त्रिज्या बढ़ जाएगी, क्योंकि उसका आवर्तकाल वही रहना है। क्योंकि एसी स्रोत के अंदर आपने जो उसकी स्थिति बदल रही है, आवेश की स्थिति बदल रही है, जितनी देर एक प्लेट पॉजिटिव रहनी है इतनी देर में ही उस आवेशित पार्टिकल को वृत्ताकार पथ तय करके आना है। तो धीरे-धीरे उसका वेग बढ़ जाता है, इसलिए उसके पथ की त्रिज्या भी बढ़ जाती है। तो त्रिज्या बढ़ जाती है, अंत में कण है वो उच्च ऊर्जा प्राप्त कर खिड़की से बाहर निकल जाता है। तो ये स्थिति थी अपने धनावेशित कणों के लिए। अब अपन ने इसमें एक बात पढ़ी है कि इलेक्ट्रॉन्स के लिए ये कार्य लागू नहीं होता है, ये सिद्धांत लागू नहीं होता है। क्यों नहीं होता है, इसके पीछे बड़ा लॉजिक है, वो अपन इस वीडियो के एंड में सीखेंगे। लेकिन यहाँ पे एक बात अपने को सीखनी बहुत ज़रूरी है कि इलेक्ट्रॉन है उसको यदि आप त्वरित करना चाहते हैं, अभी तक तो आपने सारे के सारे पॉजिटिव पार्टिकल्स को ही त्वरित किया है, इलेक्ट्रॉन को यदि आप त्वरित करना चाहते हैं तो उसके लिए जो इंस्ट्रूमेंट काम में लिया जाता है उसे बीटाट्रॉन कहा जाता है। तो एक नंबर का प्रश्न यहाँ से बनता है, ये जितने भी एक्सेलरेटर हैं, एक्सेलरेट करने वाले जो इंस्ट्रूमेंट हैं, जो मैथमेटिक्स के स्टूडेंट हैं वो बीएससी की फिजिक्स के अंदर इसको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे।
चलिए आगे चलते हैं। अब अपने पास आ जाता है इसकी गणितीय विवेचना, मैथमेटिकल एनालिसिस क्या-क्या करना है अपने को, कौन-कौन से फॉर्मूले अपने को यहाँ पे निकालने हैं। मैथमेटिकल एनालिसिस में बहुत सारे टॉपिक हैं, एक एक करके अपन टॉपिक्स को पढ़ते हैं। बोर्ड एग्जाम में जब यहाँ से डेरिवेशन आता है तो उसमें ये बात क्लियर पूछी जाती है कि कौन-कौन सी भौतिक राशियाँ आपको कैलकुलेट करनी है। जैसे मान लीजिए अर्धवृत्त की त्रिज्या निकालनी है, तो ऐसा नहीं है कि आप पूरी मैथमेटिकल फॉर्मेट उसके अंदर लिख करके आएंगे, जो जो वैल्यूज पूछी जाती हैं उन्हीं का डेरिवेशन आप लोगों को उसमें लिखना है। और दूसरी बात मैं आप लोगों को एक और क्लियर कर दूं यहाँ पर कि इस साइक्लोट्रॉन का जो मैथमेटिकल एनालिसिस है वो आपका ठीक उसी तरीके से है जैसे चुंबकीय क्षेत्र में लंबवत 90 डिग्री पे प्रवेश करने वाले पार्टिकल का था, जो वृत्ताकार पथ में गति करता है। उसकी त्रिज्या क्या है, उसका आवर्तकाल क्या है, उसकी आवृत्ति क्या है, बिल्कुल सेम रिजल्ट्स आपको मिलने वाले हैं। तो एक बार अपन पढ़ लेते हैं, आपका उस टॉपिक का रिवीजन हो जाएगा और ये टॉपिक तैयार हो जाएगा। अर्धवृत्त की त्रिज्या, अब आपको पता है कि वृत्ताकार पथ में गति करता हुआ इलेक्ट्रॉन है, वो उसके ऊपर दो बल लगते हैं, एक चुंबकीय बल उसे वृत्ताकार पथ में गति करवाता है और एक उसके ऊपर अभिकेंद्रीय बल लगता है। तो यहाँ पे अपन लिखते हैं कि जो चुंबकीय बल है, चुंबकीय बल एवं अभिकेंद्रीय बल, ये दोनों एक दूसरे को संतुलित करते हैं। अभिकेंद्रीय बल संतुलन से, ठीक है। ज़्यादा कहानी आपको लिखने की आवश्यकता नहीं है, बस रेफरेंस डाल देना है। तो ये संतुलन क्या कहेगा, उसके ऊपर अभिकेंद्रीय बल का फॉर्मूला क्या होता है sir, M V square upon R. M है वो उस पॉजिटिव पार्टिकल का द्रव्यमान है, ये इसकी वेलोसिटी है और ये वृत्ताकार पथ की त्रिज्या है। दिस इज इक्वल्स टू चुंबकीय बल। सर चुंबकीय बल का फॉर्मूला क्या है, Q V B sine theta, और थीटा आपके पास 90 है क्योंकि लंबवत प्रवेश करना, और साइन 90 की वैल्यू 1 होने से उसको अपन वहां से हटा देते हैं। यहाँ से v से v आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, r को मैं यहाँ पे लेके जाऊंगा तो क्यू बी है वो नीचे आ जाएगा, तो देन मेरे पास वैल्यू आ जाएगी r is equals to M V upon Q B. तो ये आपके पास अर्धवृत्ताकार पथ की जो त्रिज्या है वो यहाँ पे आ जाती है। क्लियर है? यहाँ से आप इसके वेग का फॉर्मेट भी निकाल सकते हैं। क्यों? क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र की वैल्यू आपने फिक्स ले रखी है, आवेश उसका निश्चित रहेगा ही सही, द्रव्यमान उसका फिक्स रहेगा, यानी सिंपल आर और वी एक दूसरे के ऊपर प्रोपोर्शनल है, यानी त्रिज्या जो है वो उसकी उसके वेग के समानुपाती है। वेग बढ़ेगा तो त्रिज्या भी बढ़ जाएगी। और यहाँ से आप v का फॉर्मूला निकाल सकते हैं। तो यदि मैं v का फॉर्मूला यहाँ पे लिखना चाहूँ तो ये मेरे पास हो जाएगा Q B R upon M हो जाता है। तो ये मुझे यहाँ पे सेपरेट लिख लेना चाहिए। दूसरा है डी के अंदर अर्धवृत्ताकार पथ में लगा समय, सेकंड पॉइंट, अर्ध वृत्ताकार पथ में लगा समय, इसे अपन आवर्तकाल नहीं कहेंगे, केवल अपन एक डी के समय की बात कर रहे हैं, जो कि आवर्तकाल का क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा। तो एक डी में लगा समय अगर यदि अपन कैलकुलेट कर रहे हैं तो समय का फॉर्मूला क्या होता है सर, दूरी बटा चाल होता है। दूरी कितनी है, आधा वृत्त पार कर रहा है, एक डी के अंदर का हिस्सा है, तो वो सिंपल हो जाएगा सर, पूरा वृत्ताकार पथ की परिधि टू पाई आर होती है, तो एक के लिए अपन पाई आर लिख देंगे, अपॉन में उसकी स्पीड, स्पीड को अपन किससे लिखते हैं, वी से लिख रहे हैं। तो यहाँ पे अपने को इन दोनों की वैल्यूज रख लेनी चाहिए, चाहे तो आप आर की वैल्यू रख दें या वी की रख दें। तो मैं आर की वैल्यू रख लेता हूँ यहाँ पे, तो पाई को मैं यहाँ पे सेपरेट रखता हूँ, आर की जगह फॉर्मूला लिखता हूँ मैं M V upon Q B, और डिवाइड किससे करना है मुझे, वी से डिवाइड करना है। तो फाइनली मेरे पास जो आवर्तकाल का फॉर्मूला यहाँ पे आ जाएगा, उसमें वी से वी है वो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो टी की वैल्यू आ जाएगी मेरे पास pi m upon Q B. Clear है, pi m upon Q B. तो यहाँ से आप एक चीज़ देख पा रहे हैं कि जो टाइम है, जो आवर्तकाल का समय है, वो ना तो वेग पे डिपेंड कर रहा है और ना ही त्रिज्या पे डिपेंड कर रहा है। आवर्तकाल है वो फिक्स है, अगर उसका वेग बढ़ेगा तो आवर्तकाल नहीं बढ़ेगा, ना घटेगा। वेग बढ़ेगा तो त्रिज्या बढ़ जाएगी, लेकिन आवर्तकाल है वो यहाँ पे इसका फिक्स रहना चाहिए। अब यदि आप इसके पूरे आवर्तकाल की बात कहना चाहते हैं, ये दो आधा वृत्त पार करने में लगा समय है। तीसरा पॉइंट मैं लिख लेता हूं कि सर आवर्तकाल कितना हो जाएगा। चलिए आवर्तकाल और कैलकुलेट कर लीजिए। तो सर आवर्तकाल जो होता है उसको अपन कैपिटल टी से लिखते हैं और वो इस स्मॉल टी का डबल टाइम हो जाता है। तो डबल टाइम के लिए मैं फाइनल यहीं इसी पेन से ही लिख लेता हूँ। ये मेरे पास हो जाएगा टू पाई एम अपॉन कितना, क्यू बी की वैल्यू हो जाती है। तो बहुत इजी सा मेथड है, सारे वही फंडामेंटल्स हैं जो आप लोगों ने चुंबकीय क्षेत्र में लंबवत प्रवेश करने वाले कण के लिए लिखे थे। क्लियर है? तो यहाँ पर आवर्तकाल तक अपन पहुँच चुके हैं। अब इसके बाद में अगला कहता है साइक्लोट्रॉन की आवृत्ति। तो वापस मैं लिख लेता हूं ताकि आप लोगों को रिवीजन हो जाएगा, बाकी ये सभी वही टॉपिक हैं। आवृत्ति तो आवृत्ति जो है इसको अपन एन से या एफ से लिखते हैं, एन से लिख लेता हूँ। This is one by T होता है, आवर्तकाल का व्युत्क्रम होता है। तो इसमें जो क्यू बी है वो ऊपर चला जाएगा और टू पाई एम है वो इसमें नीचे आ जाएगा। उसके बाद में कोणीय आवृत्ति का फॉर्मूला भी वही है। सबसे महत्वपूर्ण जो इसका टॉपिक है वो है धनावेशित कण की ऊर्जा। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट ले लेता हूँ मैं कि ये जो धनावेशित पार्टिकल है जो इस साइक्लोट्रॉन की विंडो से बाहर निकल रहा है, उस कण की एनर्जी कितनी हो जाएगी, इवन उसके पास कौन सी ऊर्जा होगी, गतिज ऊर्जा जो होगी, जो उसकी मैक्सिमम वैल्यू है वो कितनी होनी है। तो इसके लिए अपने को फॉर्मूला क्या लिखना है कि के मैक्सिमम का फॉर्मूला बता दीजिए मुझे कि गतिज ऊर्जा का मैक्सिमम वैल्यू मुझे लेनी है। तो गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला होता है सर एक बट्टा दो एम वी स्क्वायर, ठीक है। और वी भी कौन सा, हर एक वृत्ताकार पथ में उसका वेग बढ़ रहा है जिससे उसकी त्रिज्या बढ़ रही है, तो ये जो वेग है वो भी इसका मैक्सिमम वाला वेग होगा, ठीक है। अब इसकी वैल्यू रख दीजिए, कैसे रखेंगे बताइए। देखें अभी आपने ऊपर अर्धवृत्त की जो त्रिज्या निकाली थी उसमें आपने v का फॉर्मूला निकाला है, तो वो वैल्यू अपने को यहाँ पे रख देनी है। तो वन अपॉइंट टू लिख दिया मैंने, m रख दिया, मुझे v का स्क्वायर लेना है तो मैं ब्रैकेट यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ। और v की जो वैल्यू थी वो थी आपके पास q B R upon M, और इसका लगा देता हूँ मैं स्क्वायर। लेकिन वेलोसिटी मैक्सिमम है, वेग मैक्सिमम है, इसका मतलब उसकी त्रिज्या है वो भी अधिकतम होगी। अब इसका जब आप स्क्वायर करेंगे और इसको जब आप ओपन करेंगे तो आपके पास इसका रिजल्ट क्या आ जाएगा, मैं यहाँ पे फाइनल लिख लेता हूँ। K maximum this is equals to one by two रह जाएगा आपके पास, क्यू का स्क्वायर हो जाएगा आपके पास, बी का स्क्वायर हो जाएगा, और जो आर मैक्सिमम है, आर मैक्सिमम है इसका स्क्वायर हो जाएगा, बट्टा में एम का स्क्वायर है और यहाँ पे एम है तो स्क्वायर कैंसिल आउट होगा तो आपके पास नीचे सिर्फ एम बचेगा। तो ये आपके पास उस धनावेशित पार्टिकल की गतिज ऊर्जा का या मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी, अधिकतम गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला आ जाता है। ये आप लोगों को याद होना चाहिए और इसके ऊपर डिपेंडेंट न्यूमेरिकल्स हैं वो सामान्यतः पूछे जाते हैं। क्लियर है? इसके बाद इससे जुड़ा हुआ एक और मैथमेटिकल फॉर्मूला आता है जो कि बहुत महत्वपूर्ण है परीक्षा में। सामान्यतः इन पांचवा और ये जो छठा टॉपिक अपन पढ़ रहे हैं इन दोनों में से ही ज़्यादातर सवाल पूछे जाते हैं। वृत्ताकार चक्करों की संख्या, यानी कि वो जो धनावेशित पार्टिकल है वो जब बाहर निकलेगा उस विंडो से तो कितने वृत्ताकार पथ तय कर चुका होगा, नंबर ऑफ राउंड्स क्या होंगे, वो अपने को कैलकुलेट करना है। तो कैलकुलेट करने से पहले आप देखें कि सर उसकी जो गतिज ऊर्जा है वो निकाल लीजिए। चलिए गतिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा कैसे निकालेंगे? गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला होता है आवेश इंटू विभवांतर। तो उस धनावेशित पार्टिकल का आवेश Q है और विभवांतर जो एसी वोल्टेज सोर्स का लगाया गया है वो V है। और अपने बहुत अच्छे से पढ़ा कि एक चक्र जब पूरा करेगा तो उस विद्युत क्षेत्र में से कितनी बार निकलेगा, दो बार। तो दो बार उसे ये जो QV की एनर्जी है एक चक्र में दो बार उसे मिलने वाली है, दो बार किक आउट होगा। और मैं मान लेता हूं कि वो बाहर निकलने से पहले कैपिटल एन चक्र पूरे करता है, तो एक चक्र में इतनी एनर्जी है, कैपिटल एन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो टोटल एनर्जी इसके पास आ जाएगी। और टोटल एनर्जी की जो वैल्यू है, के मैक्सिमम की जो वैल्यू है, वो आप अभी लिख करके आए हो। तो इस स्थिति में क्या हो जाएगा कि E है दैट इज इक्वल्स टू आपके पास के मैक्सिमम हो जाएगा, ये इसके पास गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला हो जाएगा। तो के मैक्सिमम वाला जो फॉर्मूला है और ई का जो फॉर्मूला है वो दोनों आप यहाँ पे रख दीजिए। तो यहाँ पे मैं वैल्यू रख लेता हूँ पहले एक बार। ये मेरे पास था एक बटा दो Q square B square R M का स्क्वायर अपॉन एम। तो इन दोनों को यदि मैं एक दूसरे के इक्वल रखूं और मुझे डायरेक्टली एन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो मेरे पास स्पेस कम है इसलिए मैं फाइनल आंसर लिख रहा हूं। एन बराबर ये टू क्यू वी यहाँ पे डिवाइड में चला जाएगा, तो डिवाइड में जाते ही ये एक तो बन जाएगा वन बाई फोर, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पे मेरे पास क्यू का स्क्वायर है, एक इस क्यू से कैंसिल आउट हो जाएगा तो क्यू बचेगा। ऊपर मेरे पास बी का स्क्वायर है, फिर आर मैक्सिमम का स्क्वायर है, ये वैल्यूज मेरे पास सेम रहनी है। नीचे यहाँ पे आपके पास एम है और इसके बाद में आपके पास टू आपने पहले ले गए, क्यू आप ले गए, एन की वैल्यू निकाल रहे हैं और वी है वो आपके पास यहाँ पे डिवाइड में आ जाएगा। तो इस तरीके से आपके पास जो वृत्ताकार चक्रों की संख्या निकालने का फॉर्मूला है वो ये आ जाता है। तो ये दोनों रिजल्ट्स हैं वो आप लोगों को याद होने चाहिए, इनके ऊपर डिपेंडेंट सवाल हैं वो परीक्षा में सामान्यतः पूछे जाते हैं। तो इस तरीके से साइक्लोट्रॉन के जो इम्पोर्टेंट पोर्शन है वो आपका कंप्लीट हो जाता है। यहाँ पर वीडियो की लेंथ ज़्यादा ना हो इसलिए अपन इसका जो बाकी बचा हुआ पार्ट है उसको नेक्स्ट सेकंड पार्ट में पढ़ेंगे, जिसमें अपन साइक्लोट्रॉन की जो मेरिट्स हैं, प्रॉपर्टीज़ हैं, गुणधर्म हैं, उनके बारे में बात करेंगे। साइक्लोट्रॉन के कुछ लिमिटेशंस भी हैं, उनके बारे में अपन चर्चा करेंगे। और साइक्लोट्रॉन के ऊपर डिपेंडेंट जो संख्यात्मक प्रश्न हैं, न्यूमेरिकल्स हैं, उनके बारे में भी चर्चा करेंगे। एक दिन का आप लोगों को समय मिल जाएगा, इसलिए आप इन मैथमेटिकल पोर्शंस का रिवीजन कर लीजिए, अच्छे तरीके से इनका नोट्स तैयार कर लीजिए और अच्छे तरीके से इनको पढ़ लीजिए। चलिए आज का टॉपिक अपन यहाँ पे ख़त्म करते हैं। साइक्लोट्रॉन है वो अपना एक टॉपिक के अंदर एक वीडियो में कंप्लीट नहीं हुआ है, इसका जो रिमेनिंग बचा हुआ पार्ट है वो आप कल पढ़ेंगे, ठीक है। यदि आपको हमारा वीडियो, हमारा जो टेक्निक्स हैं वो अगर पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। और आपका जैसा भी फीडबैक है, जैसा भी आपका कमेंट है, जैसी भी आपका रिस्पॉन्स है, प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में रिस्पॉन्स ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू। शुभ दिन।